दोस्तों जय हिंद। हम Current Affairs में जो देख रहे हैं वो वक्फ संशोधन विधेयक में कुछ बदलाव किया गया है, अभी नहीं पास किया गया, रोक दिया गया है, मतलब सरकार के द्वारा, ऐसा नहीं कि कोई रोका है। विदेश मंत्री ने बांग्लादेश और कनाडा पर कोई ऐतराज जताया है, खास करके जो वहाँ के चिन्मय स्वामी जी हैं उनको बंदी बना लिया गया था, देशद्रोह बना दिया गया था, है ना, मुकदमा चलाया गया था और उनको रिहा करने से मना कर दी, तो इसलिए ऐतराज जताया देश ने ताकि वहाँ के हिंदुओं को सुरक्षित रखे गवर्नमेंट। हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री पद की चौथी बार शपथ ले लिए और चौदहवें मुख्यमंत्री, चौदह चौबीस वर्ष में चौदह मुख्यमंत्री हो गए। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो फटाफट हम शुरू करेंगे। भारत ने बांग्लादेश से हिंदुओं और सभी अल्पसंख्यकों तथा उनके पूजा स्थलों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और आह्वान की, का आह्वान किया है। ठीक है, एक तरह से कड़ी ऐतराज जताया है बांग्लादेश गवर्नमेंट के खिलाफ। विदेश राज्य मंत्री कीर्तिवर्धन सिंह ये राज्यसभा में ऐसे कुछ लिख बोल रहे थे, तो उन्होंने लिखित जवाब में उत्तर दिया है, कहा है क्या, अल्पसंख्यकों सहित बांग्लादेश के सभी नागरिकों के जीवन और स्वतंत्रता की सुरक्षा की प्राथमिकता जिम्मेदारी बांग्लादेश सरकार की है, उसको पूरा करे, है ना। पिछले कुछ महीनों में पड़ोसी देश में हिंदू मंदिरों और देवताओं को अपवित्र करने और नुकसान पहुंचाने की कई घटनाएं सामने आई हैं। ठीक है, तो श्री सिंह, कीर्तिवर्धन सिंह जो है ये कह रहे थे। ठीक है, और बांग्लादेश में पूजा जो हुआ था, दुर्गा पूजा, दुर्गा पूजा के दौरान ढाका के तांती बाजार में पूजा मंडप में भी हमला हुआ था। ठीक है, तो यह याद रखिएगा, तांती बाजार और जोगेश्वरी, जोगेरेश्वरी काली मंदिर में। ठीक है, चोरी भी हुआ, पूजा मंडप में हमला हुआ, तो ये सब चीज़ थोड़ा ध्यान रखिएगा, कौन सा मंदिर कहाँ पे करके पूछा जा सकता है। बांग्लादेश में प्रधानमंत्री कौन है कार्यवाहक, तो मोहम्मद यूनुस। ठीक है, मोहम्मद यूनुस वहाँ के प्रधानमंत्री हैं और बांग्लादेश का नाम आया है तो याद रखिएगा। ठीक है, अभी तो इतना ही प्रधानमंत्री। और इसके बाद ये जो कीर्तिवर्धन सिंह, हम इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं जब भी कोई मंत्री आता है तो। तो कीर्तिवर्धन सिंह जो है उत्तर प्रदेश से हैं, गोंडा से, ठीक है, लोकसभा सांसद। ठीक, सदन में एक और इस यही जो कीर्तिवर्धन सिंह है वही कह रहे हैं, सदन में एक अन्य उत्तर में विदेश राज्य मंत्री, विदेश मंत्री कौन है, जयशंकर प्रसाद, ये विदेश राज्य मंत्री हैं। तो कीर्तिवर्धन सिंह ने बताया कि भारत और कनाडा अपने द्विपक्षीय संबंधों की स्थिति के बारे में संपर्क में है। एक्चुअली क्या हुआ था, यहाँ पे जो एक क्या नाम है उसका, हरदीप सिंह निज्जर, हरदीप सिंह निज्जर, इसका मर्डर हो गया था, ठीक है। और ये खालिस्तानी है, हम हरदीप सिंह निज्जर, ठीक है। तो ऐसा हम कह रहे थे, मतलब ऐसा कनाडा की गवर्नमेंट कह रही थी कि इसको मारने में भारत का हाथ है और भारत सरकार का हाथ है, ठीक है। तो इसीलिए भारत सरकार अपना कनाडा के साथ जो है वो संबंध है वो ख़त्म कर दिया था और वहाँ के अपने राजदूत को, जिनका नाम है याद रखिएगा संजय वर्मा, संजय कुमार वर्मा, इनको वापस अपने देश बुला लिया था। और यहाँ के जो, यहाँ पर जो उनके राजदूत थे उनको यहाँ से अल्टीमेटम दे दिया, भैया तुम अपना घर चले जाओ, है ना, अपने कनाडा चले जाओ। मतलब राजनयिक संबंध खत्म कर लिया था भारत सरकार ने, ठीक है, क्योंकि वो आरोप लगा रहे थे बार बार, चूंकि वहाँ चुनाव है इसलिए उनसे समर्थन चाहते थे खालिस्तानियों से, ठीक है। जस्टिन ट्रूडो वहाँ के प्रधानमंत्री हैं, जस्टिन ट्रूडो, ठीक है, जस्टिन ट्रूडो, ट्रूडो। तो थोड़ा सा देख लेते हैं, बाकी तो सब देख ही लिए। वक्फ संशोधन विधेयक 2024 संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष जगदम्बिका पाल। संयुक्त संसदीय समिति जो होता है इसका गठन कौन करता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष। कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है। इसमें दोनों सदस्यों, दोनों संसद, दोनों सदन के सदस्य होते हैं और ये डिपेंड करता है इसके स्ट्रेंथ पे कौन, कि लोकसभा अध्यक्ष भी कौन है, ओम बिरला। मतलब अध्यक्ष जो है वही डिसाइड करेगा कि कितना आदमी रहेगा, ठीक है। तो हम आगे देखेंगे इसके बारे में, अभी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अंतिम में इसका, अच्छा एक और चीज, दो लोग उपचुनाव जीते हैं, ठीक है, प्रियंका गांधी और लोकसभा के एक और व्यक्ति हैं रविंद्र वसंतराव चौहान। ये दोनों नेशनल कांग्रेस से हैं, ठीक है, कांग्रेस से हैं दोनों। तो दोनों का सीट आपको बताना है, एक प्रियंका गांधी का, दूसरा है रविंद्र वसंतराव चौहान। ये दोनों लोकसभा के उपचुनाव में अभी जीते हैं, जब महाराष्ट्र और झारखंड का विधानसभा चुनाव हो रहा था तब, ठीक है। तो ये दोनों आपको बताना है कि ये दोनों कौन-कौन सी सीट से चुनाव जीते हैं, ठीक है। ये पूछता है। सरकार ने कहा है उजाला योजना के तहत एलईडी बल्बों के वितरण से प्रति वर्ष उन्नीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की बचत हो रही है, ठीक है। तो ये उज, उज, उजा, उजाला योजना के बारे में आया है, तो थोड़ा सा देख लेंगे उजाला योजना कब आया था। तो प्रधानमंत्री मोदी जी लेकर के आए थे एक मई 2015 में, ठीक है, याद रखना, एक मई 2015। कौन लॉन्च किया? तो प्रधानमंत्री मोदी। वैसे भी ये सब योजना जो है पूछता है, तो याद रखना उजाला योजना एक मई 2015 किसके द्वारा शुरुआत किया गया था? तो प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है।
उसके बाद लोकसभा में लिखित उत्तर में बिजली राज्य मंत्री श्रीपद नाइक, श्रीपद नाइक जो है वो बिजली राज्य मंत्री हैं और इनका लोकसभा जो सीट है वो कौन सा है? तो उत्तर सॉरी गोवा है, गोवा। गोवा में दो लोकसभा सीट है जिसमें से एक उत्तर गोवा है, तो उसी से ये आते हैं। कौन? श्रीपद नाइक, ठीक है, याद रखिएगा। ये बहुत पुराने आदमी हैं, बीजेपी से जुड़े हुए, अटल बिहारी वाजपेयी के समय से कृषि मंत्री थे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। गोवा में दो लोकसभा सीट है और 40 विधानसभा सीट, उसमें से एक इनके पास है, श्रीपद नायक। तो उजाला योजना का ध्यान रखना, बाकी कितना बचा रहा है ये तो नहीं पूछता, लेकिन पूछता है योजना कब शुरुआत हुआ था और किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, तो मोदी जी के द्वारा 1 मई 2015। झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता हेमंत सोरेन आज चौथी बार झारखंड के मुख्यमंत्री पद के रूप में शपथ ली, ठीक है, आज मतलब कल ही लिए थे। राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार वहां के हैं, उन्होंने शपथ दिलाई है। और मुक्ति मोर्चा के हैं ये नेता कौन है? हेमंत सोरेन, जो अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री थे और अभी फिर से शपथ ले लिए हैं। तो लोक झारखंड के बारे में थोड़ा सा, चौदह लोकसभा सीट है और विधानसभा सीटों की संख्या इक्यासी, ठीक है। थल सेना अध्यक्ष जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए एक ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म एकलव्य का शुभारंभ किया। कौन शुरू किया है? तो जो आर्मी के चीफ हैं वो उपेंद्र द्विवेदी। कौन सा प्लेटफॉर्म है ये? तो एकलव्य, ठीक है। नई दिल्ली में शुरू की गई यह पहली भारतीय सेना द्वारा खुद को परिवर्तन के दशक में आगे बढ़ाने और 2024 के लिए भारतीय सेना की थीम प्रौद्योगिकी अवशोषण के वर्ष के साथ संरेखित है, ठीक है। तो परिवर्तन के दशक की तरह इसको मनाना चाहती है 2024 से लेके 34 तक, ठीक है, ऐसा मान के चलो आप। और ये प्लेटफॉर्म कौन सा है? एकलव्य, ठीक है, याद रखना। थल सेना अध्यक्ष उपेंद्र द्विवेदी तो आर्मी का हो गया। एयरफोर्स का कौन है? तो एयरफोर्स के भी हाल में ही चेंज हुए हैं, जिनका नाम क्या है? अमरप्रीत सिंह, अमरप्रीत सिंह, ठीक है। नेवी के कौन है? तो नेवी के याद रखिएगा दिनेश कुमार त्रिपाठी, नेवी, नेवी के, नेवी के चीफ कौन है? तो दिनेश कुमार त्रिपाठी, ठीक। अभी पचपनवा चल रहा था क्या? भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, कहां पे? गोवा में। कहां पे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2024, ठीक है, कहां चल रहा था? गोवा में, याद रखिएगा, ठीक है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम में ये चल रहा था। अभी खत्म हो गया कल, तो जो खत्म हो गया तो दो तीन जो पुरस्कार मुख्य हैं उनके बारे में बात करेंगे, फिर सबका एक साथ हम बात करेंगे। फिलहाल जो बड़े हैं उनके बारे में, जो विदेशी या टोटल ओवरऑल मिला है वो तो सोले बिलियुएट, ये सोले बिलियुएट व्यक्ति हैं लिथुआनिया के। लिथुआनिया कहाँ है? यूरोप में, उत्तर में है, ठीक है। तो यूरोपियन कंट्री है एक लिथुआनिया। सोले ब्ल्यूवेट जो है वो उसके वहाँ पर फिल्म निर्माता है, निर्देशक है एक तरह से, निर्माता नहीं, लेखक और निर्देशक हैं। तो निर्देशित फिल्म इनके जो है टॉक्सिक, ठीक है, टॉक्सिक को क्या मिला है? पुरस्कार मिला है पीकॉक का। टॉक्सिक को आज पचपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2024 में प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला है। तो ये याद रखना, कौन सी फिल्म है? टॉक्सिक। किसके द्वारा निर्देशित है? तो सोले ब्लूवेट, ये है कहाँ के? तो लिथुआनिया के हैं और लिथुआनिया यूरोपियन कंट्री है। पणजी गोवा के doctor Shyama Prasad Mukherjee indoor stadium में यह समापन समारोह खत्म हो गया। टीम को 40 लाख नगद मिला है इनको, ठीक है, और गोल्डन पीकॉक ट्रॉफी भी मिली है, ठीक है, एक प्रमाण पत्र मिला है। क्लेमेंट फेवू, ये जो है क्लेमेंट फेवू को उनके शानदार अभिनय के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, ठीक है, क्लेमेंट फेवू को, और महिला अभिनेत्री में, मतलब अभिनेत्री में किनको मिला है? तो दो लोगों को मिला है। किसको? वेस्टा माटुलाइट और लेवा रेपुकाइट ने संयुक्त रूप से फिल्म टॉक्सिक में अपनी भूमिकाओं के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला सम्मान जीता है। तो नाम याद रखना, ठीक है, लेवा रेपु रेपुइकाइट और वेस्टा माटुलाकाइट माटुलाइट, ठीक है। तो ये सारे यूरोपियन ही होंगे क्योंकि ये फिल्म ही कहाँ है, लिथुआनिया यूरोपियन है। आगे बढ़ते हैं, जो हिंदी में मिला है। भारतीय वर्ग में नवजोत बांदीवाडेकर को घरत गणपति के लिए भारतीय फीचर फिल्म के सर्वश्रेष्ठ डेब्यू निर्देशक के तौर पर इनको मान्यता दी गई है और सर्वश्रेष्ठ वेब सीरीज ओटीटी पुरस्कार लंपन को दिया गया है। लम, ओबी वेब सीरीज में सबसे श्रेष्ठ किसको मिला है? लंपन, ये मराठी है, ठीक है, मराठी वेब सीरीज है लंपन, याद रखना, ठीक है। और भारतीय वर्ग में जो फीचर फिल्म के लिए दिया गया है वो किनको मिला है? तो डेब्यू निर्देशक के लिए मिला है नवजोत बांदीवाडेकर को, ठीक है। और एक और चीज, एक और चीज क्या है? तो भारतीय फिल्म शख्सियत होता है ना, दो हजार जो चौबीस में पचपनवा अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए जो दिया गया है भारतीय फिल्म शख्सियत, एक तरह से ईयर है ये साल का, तो वो क्या है? विक्रांत मैसी को मिला है। ये ट्वेल्थ फेल वाली मूवी के हीरो हैं, है ना। बहुत सारे वेब सीरीज भी हैं, तो आप देख सकते हो विक्रांत मैसी को क्या मिला है, भारतीय फिल्म शख्सियत के रूप में मान्यता मिला है इनको, ठीक है, मतलब सम्मानित किया गया है इसी पुरस्कार से, फिल्म शख्सियत।
पचपनवें अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव के लिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उड़ीसा के तीन दिवसीय दौरे पर होंगे, जहाँ वे भुवनेश्वर में अखिल भारतीय पुलिस महानिदेशकों, महानिदेशक जो सारे स्टेट के पुलिस है ना, उनके साथ होगा और महानिरीक्षकों के सम्मेलन सहित विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लेंगे, ठीक है। महानिरीक्षक के कौन है? तो जैसे cisf के डीजी हैं, सीआरपी के डीजी हैं, एनएसजी के हैं, है ना, तो ये रॉ के हैं, आईबी के हैं, तो उनके साथ इनका सम्मेलन क्या होगा, सम्मेलन होगा जिसमें नरेंद्र मोदी भाग लेंगे उड़ीसा में, ठीक है, याद रखिएगा। तो महानिदेशक के अलावा महानिरीक्षक, ठीक है, कौन कौन होंगे? तो अमित शाह भी होंगे। और एक और चीज याद रखिएगा, अमित शाह से साथ साथ और सीआरपी भी होगी। सीआरपी के निदेशक जो हैं, महानिदेशक क्या नाम है, सीआरपीएफ के, ठीक है, ये भी होंगे। और खास बात ये होगा कि 2026 तक, 31 मार्च 2026 तक ऐसा अमित शाह ने कहा है कि भारत से नक्सल को खत्म कर देंगे हम, ठीक है, ये अच्छी बात है एक, पर मार के नहीं, कुछ को घर ला के भी सही रहेगा, है ना, घर के घर उजड़ जाएँगे नहीं तो। सम्मेलन के एजेंडे में आंतरिक सुरक्षा, साइबर अपराध, माओवादी खतरा, कृत्रिम बुद्धिमत्ता और ड्रोन जैसी उभरती प्रौद्योगिकियों से उत्पन्न चुनौतियों पर चर्चा शामिल होगी, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, उड़ीसा का नाम आया है तो उड़ीसा में लोकसभा सीटों की संख्या 21, विधानसभा सीटों की संख्या 147, एक सौ सैंतालीस। मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी हैं और गवर्नर पूर्व मुख्यमंत्री हैं झारखंड के रघुबर दास, रघुबर दास, ठीक है, रघुबर दास। और एक और चीज उड़ीसा से संबंधित, राष्ट्रीय प्रवासी दिवस जो अगले साल मनाया जाएगा, आपको लिखना है प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है, तो राष्ट्रीय प्रवासी दिवस जो अगले साल मनाया जाएगा वो कहाँ पे मनाया जाएगा, तो उड़ीसा में ही मनाया जाएगा, ठीक है, याद रखना। लोकसभा ने वक्फ संशोधन विधेयक 2024 पर संयुक्त संसदीय समिति का कार्यकाल 2024 में बजट सत्र के अंतिम दिन तक बढ़ाने का प्रस्ताव पारित किया है। एक्चुअली क्या है, इस बार अभी विधेयक नहीं लेके आया गया है। क्या होगा, 2025 में जब बजट आएगा ना, फरवरी मार्च में, तभी ये फिर से आएगा विधेयक, ठीक है, अभी कुछ काम करना होगा इसलिए रोक दिया उन्होंने। तो याद रखिएगा, संसद, संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष और भाजपा सांसद जगदम्बिका पाल हैं। मतलब संसदीय समिति जो वक्फ संशोधन विधेयक लाया गया है उसके लिए जो ज्वाइंट, अ, संसदीय समिति बनाई गई है वो उसके अध्यक्ष कौन है, तो जगदम्बिका पाल। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है। 21 सदस्यीय जो समिति बनाई गई है उसमें से 13 जो हैं वो विपक्ष के हैं, सॉरी लोकसभा इकतीस है टोटल, माफ करना, लोकसभा से 21 है, राज्यसभा से 10 है। हम पहले भी इसके बारे में बात किए थे जब गठन होता है। इस समिति का गठन कौन करता है, तो लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है, ओम बिरला इसकी अध्यक्ष मतलब गठन किए हैं, ठीक है।
इसका मेन कारण क्या है संशोधन विधेयक लाने का? तो डिजिटलीकरण, जो इनके पास संपत्ति है उनका डिजिटलीकरण हो, ठीक है। ऑडिट हो, ऑडिट होना भी जरूरी है। ऑडिट होने से क्या होता है, पारदर्शिता होती है, किसके नाम से क्या है क्या नहीं है। ऑडिट का मतलब जैसे पैसा है, पैसे का हिसाब किताब होता है ना, तो ऑडिट का मतलब हिसाब किताब, ठीक है। हिसाब किताब भी जरूरी है देश के लिए। पारदर्शिता में वृद्धि है ना, पारदर्शिता तो पता ही होगा। अवैध रूप से कब्जे वाली वक्फ संपत्तियों को वापस लेने के लिए कानूनी तंत्र शामिल है। अवैध रूप से कोई कब्जा किया है तो उसको वापस दिलाना है, सीधी बात है, ठीक है। चलो अभी इतना ही। वीडियो पसंद आए तो हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर, जय हिंद।